Increasing and decreasing functions, increasing and decreasing functions, इनको कैसे समझा जाए इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग को। देखिएगा, आपको याद है एफ डैश एक्स डेरिवेटिव का मतलब होता था स्लोप ऑफ टेंजेंट। बोर्ड पे देखिए बेटा, मीन वैल्यू थ्योरम थोड़ी देर बाद स्टार्ट करेंगे, पहले इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग मैक्सिमम मिनिमम निपटा देते हैं, है ना, क्योंकि उसमें टू आवर्स लगते हैं, दो आज अच्छे से कवर हो जाएगा। फिर देखो, we know that, we know that d y by d x और क्या होता है ये एफ डैश एक्स, और एफ डैश एक्स को हम क्या लिखते थे टेन थीटा, और टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं स्लोप ऑफ टेंजेंट। इतनी बातें हम लोग को कल पता चल गई थी, स्लोप ऑफ टेंजेंट मतलब f dash x tan theta के इक्वल है, जो कि स्लोप ऑफ टेंजेंट भी बोलते हैं। इस बेसिस पर हम कुछ एनालिसिस करेंगे आपके सामने। देखिएगा, एक चार डायग्राम बनाने जा रहे हैं, इन डायग्राम्स के बेसिस पे कुछ कंक्लूजन्स निकलेंगे, और एक डायग्राम ये रहा सामने। देखो, यहाँ मैंने एक फंक्शन इस तरह का दे दिया, यहाँ फंक्शन ऐसे दे दिया, यहाँ डिक्रीजिंग टाइप का, और यहाँ इस तरह से डिक्रीज कर रहा है। अब क्या मैं कैसे कह सकता हूँ कि ये फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है? आप कहोगे हाँ। और ये फंक्शन देखो डिक्रीजिंग फंक्शन है, फंक्शन इज डिक्रीजिंग, और इधर क्या है फंक्शन इज इंक्रीजिंग। यहाँ क्या हो रहा है function is decreasing, sorry function is increasing, increasing, but in this region function is constant. बेटा हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब होता है constant function. Similarly here function is decreasing, function is decreasing, but in this line function is constant. तो दोनों में डिफरेंस क्या है? This type of function is known as strictly increasing function while it is called increasing only. ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, ठीक है। ऐसे ही this is called strictly decreasing and this is only decreasing. तो आपको ग्राफ से एक आइडिया लगा कि इंक्रीजिंग फंक्शन किसे कहते हैं और डिक्रीजिंग। लेफ्ट से राइट की तरफ चलते हुए if function is increasing, always increasing, it is said to be strictly increasing. If function is either increasing or constant, it is simply called increasing. This is the difference between increasing and strictly increasing. बढ़ता ही जा रहा है strictly increasing, कभी-कभी constant हो रहा है तो केवल increasing. ऐसे ही यहाँ लिखा हुआ है ग्राफ, लेकिन बन नहीं पाता है ना, ग्राफ बनाना इतना आसान नहीं होता। तो इसका तरीका कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला भी तो हो सकता है। देखिए कॉमन सेंस से बताइए, इसके किसी भी रैंडम पॉइंट पर टेंजेंट एक्यूट एंगल आएगी कि नहीं आएगी? बताइए, किसी भी रैंडम पॉइंट पे टेंजेंट एक्यूट आएगी कि नहीं आएगी? आप कहोगे हाँ सर एक्यूट आएगी। एक्यूट आएगी तो यहाँ टेन थीटा में एक्यूट जीरो से नाइन्टी के बीच की वैल्यू अगर रखें तो टेन थीटा पॉजिटिव आएगा बेटा, इसका मतलब एफ डैश एक्स पॉजिटिव आएगा। देखो ये फॉर्मूला हो गया एक्यूट एंगल टेंजेंट के लिए, फॉर्मूला हो गया कि एफ डैश एक्स हमेशा पॉजिटिव मिलेगा फॉर स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन।
ऐसे ही इसके किसी रैंडम पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करें तो देखो टेंजेंट इस तरह से बनेगी। Now it is obtuse tangent, obtuse मतलब 90 से 180 के बीच, तो 90 से 180 के बीच में यहाँ रखोगे सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड क्वाड्रेंट में टेन थीटा नेगेटिव होता है, means f dash theta will be negative, तो f dash x less than zero आ जाएगा। ये है mathematical formula of strictly decreasing function, this is the mathematical formula for strictly increasing function. ठीक, देखते रहना। यहाँ पे क्या होने जा रहा है, यहाँ पर एफ डैश एक्स देखिए अगर इस पॉइंट पे देखें तो एक्यूट है, लेकिन यहाँ पर टेंजेंट हॉरिजॉन्टल टेंजेंट आएगी इस पॉइंट पर, और हॉरिजॉन्टल टेंजेंट में थीटा की वैल्यू जीरो, यहाँ थीटा जीरो रखोगे टेन जीरो जीरो आएगा। इधर you will find positive value of f dash x और you may find equal to zero. तो f dash x is greater than equal to zero is the formula for increasing function. Similarly formula for decreasing function is f dash x is less than equals to zero. आपको ये थोड़ा सा कुछ मजा नहीं आया तो देखो मजा भी आएगा। यहाँ देखो, यहाँ देखो, फॉर पहले रिजल्ट याद कर लेते हैं। For acute angle tangent, for acute angle tangent f dash x, यहीं से देख के बताओ, यहाँ से एक्यूट एंगल टेंजेंट के लिए एफ डैश एक्स पॉजिटिव, ठीक। For obtuse angle tangent, obtuse angle tangent f dash x is less than zero. अच्छा, फॉर हॉरिजॉन्टल टेंजेंट, अगर मैं हॉरिजॉन्टल टेंजेंट कह दूं, हॉरिजॉन्टल टेंजेंट, तो एफ डैश एक्स की वैल्यू हॉरिजॉन्टल में थीटा की वैल्यू जीरो होगी, इक्वल टू जीरो। बेटा यही कॉन्सेप्ट तो मैंने यहाँ लगाए हैं, ये कॉन्सेप्ट मैं पहले लिख देता तो ज़्यादा अच्छा रहता, इन्हीं कॉन्सेप्ट को मैंने यहाँ लगा दिया है। वर्टिकल टेंजेंट होती नहीं है भाई, देखो है ना, वर्टिकल टेंजेंट अगर आप बनाओगे तो ये फॉर्मूला कोलैप्स हो जाएगा, क्योंकि थीटा को 90 रखोगे तो टेन थीटा इन्फिनिटी होता है, f dash x does not exist. तो in case of vertical tangent this formula doesn't hold good. तो खैर इस बेसिस पर हमने ये वाली बातें लिखी हैं। अब मुझे लगता है कि शायद आपको थोड़ा सा आइडिया लगा होगा कि हाँ लग तो रहा है ऐसा कुछ। तो आगे से फॉर्मूले बन गए आपके लिए स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग के। एक और चीज़ देखिए, यहीं पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछने जा रहा हूँ, देखें शायद आप इसका आंसर बता दें। If f x one equals to, sorry equal to नहीं, is greater than f x two for every x one is less than x two, for every x one is less than x two where, where x1 comma x2 belongs to the domain of f, df stands for domain of f, then fx is, अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। ये चार ऑप्शन है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग, इंक्रीजिंग या केवल डिक्रीजिंग। नोट करिए और इसका आंसर बताइए। चलो नोट कर लिया आपने इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग, ये फॉर्मूले आपके रेडी हो गए। चलो चेक करते हैं। देखो ये वाली चीज इनमें से कहाँ सेट हो रही है। सबसे पहले बोर्ड पे देखिए, x1 is less than x2, which one lies closer to origin? आप सिंपल कहोगे sir x1 lies closer to origin because x1 is less than x2 is given in the question.
एट रैंडम हम क्या है थर्ड एग्जाम्पल को जरा सेट कराते हैं। यहाँ पर मैंने x1 लिया और यहाँ मैंने x2 लिया। देखो x1 is less than x2, देखो दिख रहा है x1 is less than x2। और एफ एक्स वन क्या होता है, y की वैल्यू। बेटा f x one means value of y at x one, तो एफ एक्स वन आपको y एक्सिस में मिलता है। This is f x one and this is f x two, ठीक। तो ये आप लिख सकते हैं कि एफ एक्स वन और this one is f of x two, दिख ही रहा है। X, f x one is greater than f x two whenever x one is less than x two. देखो एक्स वन एक्स टू से छोटा है क्योंकि ओरिजिन के पास है, और उसमें एफ एक्स वन की वैल्यू एफ एक्स टू से ज्यादा है, तो दिस स्टेटमेंट वैलिड हो गया यहाँ पर थर्ड डायग्राम में, तो आंसर हो गया strictly decreasing. This statement is valid only in the third diagram, that's why we can conclude that this function will be strictly decreasing function. किसी और में सेट होता तो फिर उसके हिसाब से आंसर देते।